खबर भुपास से जहाब पर रिटायर्ड भ्रष्टा चार अफसरों पर अब कारवाई की तैयारी है। खबर भुपास से जहाब पर रिटायर्ड भ्रष्टा चार अफसरों पर कारवाई की तैयारी है। अमरितांशी हमारे साथ जुड़ी है। अमरितांशी इस समिटी में किस-किस को रखा गया है। कब तक ये जाच होगी और कब रिपोर्ट सो अपनी होगी। बिल्कुल लेकिए सामाने प्रशासन विभाग के अपर सचिफ इसके साथी साथ तर्मदा घाटी विकास प्रादिकरण के और राजसु विभाग के अधिकारी चार सदसी ये कमिटी है। और मध्यप्रदेश में ब्रश्टाचार अब नहीं चलने वाला है। ब्रश्टाचार को लेकर जीरो टॉलरेंस की नीती मोहन सरकार अपनी पहले ही साफ कर चुकी है। रिटायर हो गए और रिटायर होने के बाद अब वो शायद आराम के जिन्दगी ची रहे होंगे। लेकिन ये खबर जो है क्योंकि मोहन सरकार ने साफतोत पर कह दिया है कि अब देखिए जो भी ऐसे अधिकारी नहीं हैं जो रिटायर हो गए हैं अब रश्टाचार के आरो इनमें से कोई से भी विभाग हो इनमें जो तमाम जो भरश्टाचार में सनलिप्त रिटायर अफसर थे उनकी उपर देखिए अब अनुशा असन समीती की एक बैठा कि यह बिठाई जाने वाली है और इसको लेकर पूरी जाच की जाएगी कि कौन-कौन उनके साथ सनलिप् हैनके सामने भी रखेंगे मत्जविदेश में महוं सरकार पहले ही साफ कर चुक stability कि भी method कि रसिष्टा चार कर चुके हैं अब उनकी भी file खुलने वाली है और जब जब यह जाच होगी तो इसमें देखना को कि जो तमाम ऐसी अदिकारी है जोनकी उपर आरोप कि अगर आरोप तै होते हैं तो सरकार उनको लेकर क्या कुछ कारवाई करती है और कोई अगर इसमें विभाग को इससे नुकसान पहुंचा हुआ है तो उसको लेकर सरकार क्या कुछ कदम उठाती है तो चलिए अमर्टाशी की बारे में कोई जान कारी है उस दोरान कई बार उनके उपर ऐसे आरोप लगते हैं अब आरोप तै होते हैं या नहीं ये तो बात की बात होती है क्योंकि इसमें लगतार जांच चलती है अब ऐसे पूरी लिस्ट देखी निकाले जाएगी पहले से लिस्ट अफसरों के पास होगी कि कौन-कौन की उपर ऐसे आरोप लगे थे कौन से विभागे थे जाए जेल विभाग के हो पी एचक्यू जो भी विभाग हो उनमें जो भी एसे नाम जो है उच्छलका सामने आये कि वो आरूपी है या नहीं अगर उनके आरूप सिद्ध होते हैं तो जाहिर सी बात है वो कारवाई के अंतरगात आएंगे और अगर उनके भरष्टा चार के कारण विभाग को कहीं से कहीं तक नुकसान पहुंचा है क्योंकि विभाग जनता के लिए काम करते हैं वो पैसा ज चुले नजरे आप बनाय रखी गाम रिताशी आगे भी आपसे अपडेट लेंगे फिलाल बहुत बहुत शुक्री आपका तमाम जानकारी के लिए